महराश्ट्र के वाशिम जिले में सुमवार को एग्जाम के दौरान हंगामा हो गया यहां सेंटर पर एग्जाम देने पहुंची छात्राओं ने आरोप लगाया है कि उनसे जबरदस्ती हिजाब और बुर्खा उतरवाया गया है इस समझ में छात्राओं के परिजनों ने हंगामा किया और स्थान ये पुलिस को शिकायत किया है पुलिस का कहना है कि आरोप सामने आया है मामले में जांच के बाद ही सच्चाई का सामना होगा दरसर एक दिन पहले देश भर में एग्जाम था इसमें हजारों विद्ध्यार्तियों ने पेपर लिया लेकिन वाशिम में एक एक्जाम सेंटर में मुस्लिम छात्राओं से नकाब और हिजाब उतरवाया गया इस सक्ति से छात्राओं में नाराजगी फैल गई मौके पर मौझूद छात्राओं के परीजनों ने विरोध जताया और हंगामा किया बाद में मामले की शिकायत पुलिस में दर्च प्रशा सक्किया अधिकारी और सदस्यों ने बचसुलुकी की और उनसे कहा गया कि बुर्खा उतारें वरना कैची से काट देंगे और पेपर भी नहीं देने दिया जाएगा पीडिट छात्राओं से एक्जाम सेंटर में बचसुलुकी की खबर वाशिम शहर में फैली नहा पर बड़ी संख्या में पुलिस बल भेजा गया पुलिस अधिक्षक बच्चन सिंग ने महाविज्याले के बाहर पुलिस बल तैनाज किया है पुलिस का कहना है कि मामले में छात्राओं की तरह से शिकायत मिली है जांस के बाद वाशिम पुलिस कारवाई करें कि आपको इन पर देखी पा रहे होंगे हम आपको इसी चीज़ के बता रहे हैं आईए इसके बारे में और जानते हैं न्याइक समस्या सभी आप रादिक राजनीतिक कानूनी तथा सरकारी अत्याचा और अन्याइक समस्या की तक्रार करें आपकी फसी रकम वापस मिलेगी और समाथाएं पर खत्म होते हैं आपसे मिलेंगे ऐसे एक और वीडियो में तब तक ले सदर यह सुरक्षिर हिंद